पिछले महीने sarson के दाम में आई 500 से 700 रुपये प्रति क्विंटल की तेजी से किसानों एवं व्यापारियों को कुछ राहत मिली थी, लेकिन उसके बाद मांग एवं उठाव सुस्त पड़ने से कीमतों में नरमी या स्थिरता का रुख बनने लगा। sarson के एक प्रमुख उत्पादक राज्य हरियाणा में चालू वर्ष के दौरान उत्पादन बढ़कर 14 लाख टन पर पहुंचने का अनुमान सरकार ने लगाया है। सरकारी एजेंसी हैफेड तथा राज्य भंडारण निगम द्वारा किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP पर अच्छी मात्रा में sarson की खरीद की गई, जिससे बाजार को अच्छा समर्थन मिल गया। हाल की तेजी के बाद बाजार में आई नरमी के कारण राज्य की मंडियों में sarson की आवक घटने लगी है। व्यापार विश्लेषकों के अनुसार नीचे दाम पर sarson का अच्छा कारोबार हो सकता है, जिससे इसकी कीमतों में तेजी का एक और दौर शुरू होने के आसार हैं। फिलहाल भीषण गर्मी एवं अत्यंत ऊंचे तापमान के कारण sarson का कारोबार सुस्त पड़ गया है। दक्षिण हरियाणा की भिवानी मंडी में sarson का भाव पिछले दिनों 5,550 बटा 5,600 रुपये प्रति क्विंटल के पूर्व स्तर पर बरकरार रहा, जो न्यूनतम समर्थन मूल्य से 50 बटा 100 रुपये प्रति क्विंटल नीचे था। sarson तेल के दाम में भी कोई बदलाव नहीं हुआ और यह 1160 बटा 1170 रुपये प्रति 10 किलो के पुराने स्तर पर स्थिर रहा। हांसी एवं नारनौल मंडी में भी sarson एवं इसके तेल के दाम में कोई खास परिवर्तन नहीं देखा गया। दरअसल हीट वेव की वजह से तिलहन तेल में सुस्ती छाई हुई है। मानसून की पहली बौछार के साथ तापमान में जब जब गिरावट आएगी तब पुनः कारोबार जोर पकड़ सकता है। Bureau report, market times TV.